हेलो, इस वीडियो में हम इंसर्ट टैब के इलस्ट्रेशन ग्रुप में SmartArt के बारे में और screenshot के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे SmartArt के बारे में जानेंगे। यहाँ पे SmartArt पे क्लिक करेंगे। SmartArt पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे SmartArt डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे कैटेगरी ओपन हो जाएंगी, जैसे किस पे काम करना है, आल पे करना है, लिस्ट पे करना है। ये देखो आल पे, यहाँ पे आल पे दिया गया है, ये लिस्ट पे करना है, प्रोसेस पे करना है या किस में करना है यहाँ पे। तो जो भी हमें यहाँ पे चाहिए उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। जैसे हमें प्रोसेस पे काम करना है, यहाँ पे हम प्रोसेस पे क्लिक करेंगे, इससे रिलेटेड आगे यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। अब कौन सा यहाँ पे हमने स्टाइल लेना है, सपोज करो हमने ये स्टाइल यहाँ पे चूज़ किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये बन के आ जाएगा। बनने के बाद अब क्या है, यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ है तीनों में, यहाँ पे हम टेक्स्ट लिखेंगे। तो टेक्स्ट लिखने के लिए एक तो या तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तब भी लिखा जाएगा, या हम यहाँ पे जाएंगे टेक्स्ट पेन यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो हम लिखेंगे वो यहाँ पे आता जाएगा। जैसे सपोज करो हमने यहाँ पे लिखा इनपुट, इनपुट लिखा तो ये देखो यहाँ पे इनपुट लिखा हुआ आ गया। अगर हम यहाँ से नहीं लिखना चाहते हैं तो इसको बंद कर दो। यहाँ पे हम डायरेक्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे लिखेंगे जैसे सीपीयू ये लिखा, इसके बाद क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे आउटपुट, यहाँ पे आउटपुट लिखा। आउटपुट लिखने के बाद ये जो है यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। आने के बाद अगर हम यहाँ पे कोई शेप ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐड शेप दिया गया ये। इसके बाद कोई शेप चाहिए या इससे पहले चाहिए तो ये आफ्टर दिया गया है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो आउटपुट के बाद यहाँ पे शेप आ जाएगी। या इसको डिलीट किया, आउटपुट के पहले शेप चाहिए हमें, इसको डिलीट करते हैं, ये डिलीट की। इसके बाद यहाँ पे आउटपुट पे क्लिक किया, पहले चाहिए तो हम यहाँ पे जाएंगे ऐड शेप और यहाँ पे जाएंगे ऐड शेप बिफोर, तो आउटपुट से पहले एक शेप बन जाएगी। ये देखो बिफोर, तो यहाँ पे एक शेप बन जाएगी। तो ये शेप भी हम यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। इसको यहाँ से डिलीट किया, डिलीट करने के बाद आ गया है बुलेट्स, सेंटर पे क्लिक किया, यहाँ पे हमने बुलेट्स ऐड करना है। तो ये कैसे करेंगे, इसको करने के लिए हम यहाँ पे ऐड बुलेट्स पे क्लिक करेंगे तो ये देखो यहाँ पे बुलेट्स ऐड हो जाएगा। यहाँ पे जो भी हम लिखेंगे, जैसे ये देखो ये बुलेट्स आ गया है, जैसे यहाँ पे लिखा हमने एम यू, तो ये लिखा, लिखने के बाद ये बुलेट्स इसके आगे आ गया। एक बुलेट्स और चाहिए, फिर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने पे ये देखो एक बुलेट्स यहाँ पे और आ जाएगा। जैसे यहाँ पे लिखा सी यू, सी यू लिखने के बाद ये देखो बुलेट्स यहाँ पे ऐड हो रहे हैं। तो इस प्रकार अगर हमें बुलेट्स चाहिए तो हम यहाँ पे बुलेट्स ऐड कर सकते हैं।
अगर इसको हटाना है तो हम इसको अंडू करेंगे, ये देखो अंडू किया। इसके बाद यहाँ पे आउटपुट पे क्लिक करेंगे। आउटपुट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आउटपुट ये सेलेक्ट है शेप। इसके बाद अगर इसको डिमोट करना चाहते हैं, यहाँ पे सीपीयू में लाना चाहते हैं आउटपुट को, तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे डिमोट पे क्लिक करेंगे तो ये देखो डिमोट करने पे ये सीपीयू के अंदर यहाँ पे आ जाएगा आउटपुट। अगर हम यहाँ पे प्रमोट करेंगे तो ये प्रमोट हो जाएगा, यहाँ पे बन जाएगा ये, ये देखो प्रमोट, तो ये प्रमोट हो गया, यहाँ पे चला गया। अगर ये डायरेक्शन है, जैसे ये डायरेक्शन दी गई है, ये लेफ्ट टू राइट दी गई है, अगर हम इसको चेंज करना चाहते हैं, राइट टू लेफ्ट करना चाहते हैं, तो क्या होगा, ये डायरेक्शन जो है चेंज हो जाएगी। यहाँ पे देखो राइट टू लेफ्ट, तो राइट टू लेफ्ट हो जाएगा ये, ये आउटपुट यहाँ पे आ गया, जो इनपुट यहाँ पे था यहाँ पे चला गया, और ये डायरेक्शन देखो, ये जो डायरेक्शन है ये भी चेंज होगी, ये राइट टू लेफ्ट होगी। तो इस प्रकार हम ये डायरेक्शन वगैरह चेंज कर सकते हैं। अगर फिर हम इस डायरेक्शन को चेंज करना चाहते हैं लेफ्ट टू राइट, तो फिर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो लेफ्ट टू राइट ये डायरेक्शन हो जाएगी। तो इस तरह से हम इसको डायरेक्शन को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आउटपुट दिया गया है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये आउटपुट जो है हमने यहाँ पे पहले पे रखना है, तो ये कैसे होगा, इसको करने के लिए पहले ये यहाँ पे आएगा, इसके बाद यहाँ पे आएगा। तो इसको करने के लिए यहाँ पे देखो move up, move up output ये मूव अप होगा, ये मूव अप किया, ये देखो यहाँ पे आ गया ये आउटपुट। इसके बाद फिर इसको मूव अप करेंगे तो ये इनपुट में चला जाएगा। ये देखो ये मूव अप यहाँ पे इनपुट में यहाँ पे आ गया और इनपुट यहाँ पे चला गया। अब फिर इसको अपनी पोजीशन में यहाँ पे लाना चाहते हैं लास्ट में आउटपुट को, तो यहाँ पे करेंगे हम मूव डाउन, ये देखो इसके बाद फिर मूव डाउन, ये आउटपुट यहाँ पे चला जाएगा। इसके बाद आ गया लेआउट्स। अगर हम ये जो लेआउट दिया गया है इसको चेंज करना चाहते हैं तो ये देखो इसमें क्लिक करेंगे तो ये लेआउट बन जाएगा, अगले में ये ऐसा लेआउट बन के आ जाएगा, इससे अगले ऐसा लेआउट आ जाएगा, इसके बाद ये, इसके बाद ये, और भी चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे बहुत से लेआउट पड़े हुए हैं, जो लेआउट हमें यहाँ पे चाहिए उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे वो लेआउट यहाँ पे आ जाएगा। ये चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो इस लेआउट में ये बन के आ जाएगा। इसके बाद आगे कलर्स है, अगर इनका कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे कलर पे क्लिक करेंगे। कलर पे क्लिक करने के बाद कौन सा कलर चाहिए, यहाँ पे देखो ये कलर चाहिए या जो भी कलर चाहिए, सपोज करो ये कलर चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो इस कलर में ये बन के आ जाएगा। इसके बाद आगे यहाँ पे SmartArt स्टाइल है, यहाँ पे जो भी स्टाइल चाहिए वो स्टाइल पे हम क्लिक करेंगे, वो स्टाइल यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। तो ये देखो सभी यहाँ पे स्टाइल पड़े हुए हैं, यहाँ पे क्लिक किया, इस स्टाइल में ये बन के आ जाएगा। या और भी चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, और भी यहाँ पे स्टाइल यहाँ पे पड़े हुए हैं, जिसके ऊपर क्लिक करेंगे वही स्टाइल यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। तो सपोज करो हमें ये स्टाइल चाहिए, तो यहाँ पे क्लिक किया, ये स्टाइल यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद आ गया है रीसेट ग्राफिक। अगर फिर से हम इसको सेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये रीसेट कर सकते हैं। तो ये देखो रीसेट करने के बाद ये रीसेट हो जाएगा। रीसेट होने के बाद अगर फिर यहाँ पे कलर चेंज करना है तो यहाँ से हम कलर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक किया, ये कलर ये इसमें बन के आ जाएगा। तो इस प्रकार यहाँ पे हम SmartArt में काम कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे शीट नंबर सेकंड को ओपन करेंगे। यहाँ पे सेकंड शीट ओपन होगी। यहाँ पे हम screenshot लेंगे तो इसको यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जाएंगे स्क्रीन क्लिपिंग, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद तो हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे। ये देखो इतना सा चाहिए, इतना सा, तो ये screenshot लिया। तो ये लेने के बाद ये देखो ये screenshot यहाँ पे आ जाएगा। अब इसका साइज़ बढ़ाना है तो हम यहाँ से इसका साइज़ बढ़ा सकते हैं। ये देखो, तो इस प्रकार हम excel शीट में screenshot को इंसर्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने SmartArt के बारे में और screenshot के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।